हेलो गाइज, आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे What is lamis theorem. तो Lamis theorem क्या होता है, इसका स्टेटमेंट्स देखेंगे एंड इसका जो figure का रिप्रेजेंटेशन होता है वो देखेंगे। और किसी भी बॉडी पर जब तीन फोर्स एक्ट्स होता है तो वो कैसे रिप्रेजेंट करता है फोर्स के साथ, वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। एंड इसका Formula क्या होता है Lamis theorem का, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टेटमेंट्स देखते हैं कि Lamis theorem क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lamis theorem, it states that if three forces acting at a point are in equilibrium, each force will be proportional to the sine of the angle between the other two forces. क्या बतलाता है कि जब तीन फोर्स किसी भी बॉडी पर एक्ट्स होता है तो दो फोर्स के बीच जो एंगल का फॉर्मेशन होता है, तो तीसरा जो फोर्स रहता है, थर्ड फोर्स जो रहता है, तो उसके साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। वो फोर्स जो है उसके साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। तो ये हमारा Lamis theorem का स्टेटमेंट्स है। एक बार और आपको समझा देते हैं कि जब तीन फोर्स किसी भी बॉडी पर एक्ट्स होता है तो दो फोर्स के बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होता है वो थर्ड फोर्स जो होता है हमारा, तो उसके साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। तो चलिए अब हम देखते हैं इसका figure का रिप्रेजेंटेशन, figure कैसे इसका ड्रॉ होता है वो भी हम लोग देख लेते हैं। तीन फोर्स जब बॉडी पर एक्ट्स होता है, एक बॉडी है हमारा ये और इस पे तीन फोर्स एक्ट्स हो रहा है। एक फोर्स हमारा P and दूसरा फोर्स जो है वो हमारा Q and तीसरा फोर्स जो है वो हमारा R। तो ये हमारा जो है एक फोर्स P, दूसरा फोर्स Q and तीसरा फोर्स जो है वो R। तो Lamis theorem क्या बतलाता है हम, हमारा, अकॉर्डिंग टू Lamis theorem कि दो फोर्स के बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होता है वो थर्ड फोर्स जो होता है तो उसके साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। तो देखते हैं हम लोग, तो फ-, ये फोर्स हमारा P है, तो P के सामने वाला जो एंगल है वो हमारा क्या है, अल्फा है। एंड Q, Q के सामने वाला जो एंगल का फॉर्मेशन हुआ वो बीटा है। एंड R, R के सामने वाला जो एंगल है इसका, ये कौन सा एंगल है, गामा। तो ये हमारा तीन फोर्स है, तीन फोर्स इस पॉइंट पे, ओ पॉइंट पे एक्ट्स हो रहा है। इसको एज्यूम करते हैं पॉइंट ओ। तो जब कोई भी तीन फोर्स इस पॉइंट पे एक्ट्स हो रहा है तो Lamis theorem क्या बतलाता है कि जब तीन फोर्स किसी बॉडी पर एक्ट्स होता है तो दो फोर्स के बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होता है वो थर्ड फोर्स के साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। अगर हम यहाँ पर पी फोर्स को एज्यूम करते हैं तो इसके सामने वाला जो फोर्स है Q and R, Q and R, तो इसका बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन है वो P के साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होगा। अगर हम लोग ये वाला फोर्स लेते हैं, आर लेते हैं, तो आर के सामने वाला जो है वो क्या होगा, एंगल बीटा होगा, क्योंकि P एंड Q के बीच एंगल का फॉर्मेशन बीटा है। तो कोई भी एक फोर्स को जब हम लोग कंसीडर करेंगे P Q and R में, तो एक फोर्स को एक्सक्लूड कर देंगे, छोड़ देंगे। इसके बाद दो फोर्स के बीच जो एंगल का फॉर्मेशन होगा, तो जिस फोर्स को कंसीडर करेंगे हम लोग, तो उस फोर्स के इन दोनों फोर्स के बीच में जो फोर्स हम लोग कंसीडर करेंगे, इसके बाद दो फोर्स जो बचेगा उसके साइन एंगल के, उसके बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होगा उसके साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि according to Lami's theorem formula क्या होता है। अकॉर्डिंग टू Lamis theorem, अभी हम लोग फिगर ड्रॉ किए थे, जो कि फिगर जो ड्रॉ किए, ये वाला P के सामने वाला एंगल क्या है, अल्फा है। Q के सामने वाला एंगल क्या है, बीटा है। R के सामने वाला एंगल क्या है, गामा है। सामने हमको नहीं देखना है, लेकिन ये देखना है कि जिस फोर्स को कंसीडर कर रहे हैं उसके बाद जो दो फोर्स बचता है उसके बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होता है वो एंगल क्या है। तो अगर P फोर्स को हम लोग कंसीडर करते हैं तो P फोर्स के सामने का एंगल नहीं देखना है हमको, P फोर्स के बाद जो एंगल फोर्स बच रहा है दो फोर्स, उसके बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन है वो हमको कंसीडर करना है। तो P फोर्स को अगर कंसीडर करते हैं हम लोग, तो P के बाद कौन सा फोर्स बच रहा है, Q एंड R। तो Q एंड R के बीच जो एंगल है वो क्या है, अल्फा है। तो ठीक उसी टाइप से, सेम उसी टाइप से हम लोग R अगर लेंगे तो R के बाद जो आर फोर्स कंसीडर करेंगे तो दो फोर्स हमारा P एंड Q बच जाता है, तो इसके बीच जो एंगल का फॉर्मेशन है वो हमारा क्या है, गामा है। ठीक उसी टाइप से Q लेंगे तो Q को कंसीडर करेंगे तो P एंड R के बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन होगा वो कंसीडर करेंगे, तो P एंड R के बीच का जो एंगल का फॉर्मेशन है वो क्या है हमारा, बीटा है। तो according to Lami's theorem, Lami's theorem क्या बतलाता है कि जब किसी भी बॉडी पर तीन फोर्स एक्स होता है तो एक फोर्स के सामने जो दो फोर्स के बीच एंगल का फॉर्मेशन होता है वो साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में होता है। तो चलिए figure का रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं, देख लिए हम लोग। इसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मूला डिराइव करेंगे। फॉर्मूला क्या होता है अकॉर्डिंग टू Lamis theorem. अभी जो हम लोग figure बनाए, P by sine alpha is equal to Q by sine beta is equal to R by sine gamma. ये तीन एंगल का फॉर्मेशन हुआ हमारा figure में, जो कि अभी हम लोग यहाँ पर ड्रॉ किए, ये वाला पी क्यू एंड आर। तो पी के सामने वाला एंगल क्या है, अल्फा। तो अकॉर्डिंग टू Lamis theorem क्या बतलाता है, साइन एंगल के प्रोपोर्शनल में। तो पी जब हम लोग लेंगे, कंसीडर करेंगे पी फोर्स, तो P by sine alpha, and जब क्यू लेंगे तो Q by sine beta, and R लेंगे तो आर बाई साइन गामा। तो उसी टाइप से हम यहाँ पर कंसीडर किए। तो आपको समझ में आ गया होगा कि what is Lami's theorem and statements क्या होता है Lamis theorem का। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।